Hello friends, welcome to Dr. Puspendra Classes. तो इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं आपका करियर को लेकर के कि आपका जो करियर है वो सही डायरेक्शन में कैसे जा सकता है, उससे रिलेटेड हम लोग बातें करेंगे। तो बेसिकली ये वीडियो जो B. Pharm में पढ़ रहे हैं स्टूडेंट्स या फिर M. Pharm में पढ़ रहे हैं उनके लिए भी है, और जो B. Pharm या फिर M. Pharm पास आउट हो चुके हैं उनके लिए भी है। ठीक है, करंट स्टेटस is that हम लोग कॉलेज से स्टार्ट करते हैं कि B Pharm first year, second year, third year, fourth year के बच्चे हैं, कॉलेज में जाते हैं, क्लासेस करते हैं, तो बहुत सारे मोर देन 80% स्टूडेंट्स सेटिस्फाइड नहीं है विद their classes. जो उनको कॉलेज में पढ़ाया जाता है या फिर जो भी क्लासेस चलते हैं उससे सेटिस्फाइड नहीं है। उसका दो रीज़न हो सकता है। पहली बात कि टीचर हो सकता है उतना इफिशिएंटली ना पढ़ा रहे हों। अब टीचर का भी पक्ष जान लेते हैं, टीचर इफिशिएंटली क्यों नहीं पढ़ा पाते। पहली बात हो सकता है कि वो ज़बरदस्ती उस जॉब में आए हों। दूसरा बात ये हो सकता है उनके पास वर्कलोड इतना ज़्यादा है कि वो ठीक से अपना इफिशिएंटली क्लास नहीं ले पाते होंगे, क्योंकि टीचर्स के पास भी बहुत सारे काम होते हैं, पीसीआई, एआईसीटी और उसके बाद फिर नए एक अलग-अलग बहुत सारे टाइप के फाइलिंग्स वगैरह होते हैं जिसको उसको मेंटेन करना पड़ता है, और बिलीव मी बहुत ज़्यादा हैवी काम होता है। उसकी वजह से कई बार प्रिपरेशन का टाइम नहीं मिल पाता है टीचर को, और साथ ही साथ सारे लोग उतने इफिशिएंट भी नहीं होते हैं पढ़ाने के लिए। ठीक है, तो ये क्लास की स्थिति है, बच्चा जाता है क्लास में अटेंडेंस के लिए या फिर पूरा करने के लिए, कुछ अच्छे क्लासेस उसको मिलते हैं और बाकी 100% अच्छे क्लासेस वगैरह नहीं मिल पाते हैं। फिर वहां पर स्टूडेंट क्या करते हैं, स्टूडेंट को तो भाई कहीं ना कहीं से पढ़ना है। फिर उसका जो फर्स्ट मोटिव है, जो बहुत सारे स्टूडेंट हैं वो फर्स्ट मोटिव ये लेकर के चलते हैं कि भाई मुझे पास होना है, ठीक ठाक नंबर से मेरा फर्स्ट डिवीजन आ जाए। ठीक है, तो पहली बात तो ये मोटिव हटा दो कि आपको पास होना है। ठीक है, पास होकर के कोई बहुत ज़्यादा चीज़ होने वाला नहीं है आज की डेट में। पास होना है with good knowledge, with good skills. ठीक है, तो जब पास होने वाला मेंटेलिटी आता है उसके बाद फिर क्या करता है बच्चा, शॉर्टकट ढूंढता है। शॉर्टकट में पहला चीज़ क्या देखता है कि यूट्यूब में। तो जब आप यूट्यूब में जाते हो तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि आपका यूट्यूब में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। जो लेक्चर देखने हो वही देखो, साइड में और दूसरी चीज़ें मत देखो। और जहां से लेक्चर देख रहे हो उसको ये एसेस करो कि कोई भी टॉपिक है उसको एक बार बुक से मैच कर लोगे कि प्रॉपर आपको सारी चीज़ें बताई गई हैं कि नहीं। फॉर एग्जाम्पल, कोई एक फैकल्टी है वो यूट्यूब में मान लो बता रहा है कोई टॉपिक एक्स वाई जेड, उसका एक्स वाई जेड का उसको 60% अंडरस्टैंडिंग है, उस 60% में से 50% उसने वीडियो में दिया, तो ऑटोमेटिकली 50% वो वीडियो में दे रहा है, 50% वैसे ही छूट गया आपको, उस वीडियो को कंप्लीटली फॉलो कर रहे हो आप 100% तो, और उस 50% में भी आपको 30-40% आपके पास पहुंचेगा, और जिसका 30-40% ही आप एग्जाम में लिखोगे या फिर आपके दिमाग में अंडरस्टैंडिंग उसी 30-40% की होगी, तो आपको 60 टू 70% तो आपका छूट गया, वो कैसे कवर करोगे? फिर जब आगे कंपटीशन में जाओगे तो आप उसको बाकी लोगों से मैच ही नहीं कर पाओगे। तो प्रॉपर एक करियर के लिए आपको क्या करना चाहिए, जो B. Pharm के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, देखो GPAT एक एग्जाम होता है जो नेशनल लेवल का एग्जाम है, है ना। जो भी बच्चा B. Pharm फोर्थ ईयर में जाता है, फिर B. Pharm का पास आउट है, वो GPAT एग्जाम देने के लिए एलिजिबल होता है। तो वो एग्जाम तो सभी स्टूडेंट्स को देना ही चाहिए। That is your assessment. National level का एक एग्जाम क्वालिफाई करोगे तो कहीं पर भी कोई भी जॉब में जाओगे तो उसका वेटेज मिलता है if you are GPAT qualified. वो अलग ही क्राइटेरिया है। तो GPAT के लिए आपको प्रिपरेशन तो करना ही है। उससे आपको दो फायदे होंगे। GPAT का जब प्रिपरेशन करोगे तो आपका जो सब्जेक्ट है उसका नॉलेज अच्छा हो जाएगा, साथ ही साथ आपका जो सेमेस्टर का जो मार्क्स है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएंगे। कोई सिलेबस अलग थोड़ी है। बहुत बच्चे ये बोलते हैं कि सर मैं GPAT का पढ़ रहा हूँ, मेरा सेमेस्टर का कैसे कवर होगा। अरे भैया, जो तुम्हारा सेमेस्टर का सिलेबस है उसी में से तो GPAT में आ रहा है। तो बेस्ट अप्रोच ये है कि जो भी सेमेस्टर का आप सब्जेक्ट पढ़ रहे हो उस सब्जेक्ट को उठाओ, प्रीवियस ईयर पाँच दस साल के क्वेश्चन पेपर पढ़ो, ठीक है। तो वो क्वेश्चन पेपर पढ़ो तो आपको ये समझ में आएगा कि कौन से सब्जेक्ट से किस तरीके के क्वेश्चन पढ़ आ रहे हैं। तो उन क्वेश्चन से आपको ये पता लगेगा कि वो सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो तो सेमेस्टर के लिए तो पढ़ ही रहे हो, साथ में साथ मैं थोड़ा सा उसी में दस बीस परसेंट और एक्स्ट्रा एफर्ट कर दूं तो ये मेरा GPAT के लिए भी रेडी हो जाएगा, ठीक है। ये चीज आपको करना है। फिर जैसे आपका GPAT क्वालिफाई होता, हो जाता है, आप NIPER के लिए एलिजिबल हो जाते हो। Pharmacy का सबसे बेस्ट इंस्टीट्यूट, जैसे एम्स होता है या आई I Ts होता है, वैसी Pharmacy में NIPER है, वहां जाना सबकी ड्रीम होती है। क्यों? एक बार NIPER पहुंच गए तो वहां पर प्लेसमेंट बेटर होता है as compare to your B Pharm और M Pharm from other places. NIPER में जो प्लेसमेंट का जो एवरेज होता है वो अच्छा होता है, ज्यादा पैकेज आपको मिलता है, है ना। और अल्टीमेटली ये सारे प्रोसेस से गुजरोगे तो आपका नॉलेज अच्छा होगा। जब आपको नॉलेज अच्छा होगा तो आपके गवर्नमेंट जॉब्स वगैरह में भी जाने के बहुत ज्यादा चांसेस रहेंगे, ठीक है। तो इसीलिए करेक्ट पाथ ये है कि अभी आप यदि फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, थर्ड ईयर में हो, फोर्थ ईयर में हो, तो पढ़ाई स्टार्ट कर दो। यदि आप फर्स्ट ईयर में हो तो प्रॉपरली अच्छे से पढ़ो विद गुड बुक्स। जो हमारा मोटिव भी है कि सब बच्चे अच्छे से पढ़ें, इसलिए हमारा अपना खुद का पब्लिकेशन हाउस है Dr. PK Education. उसके जो ऑथर्स हैं वो काफ़ी प्रोमिनेंट है, सारे वेल क्वालिफाइड है। और पिछले छः महीने में हमारे जो ऑथर्स है उसमें पांच लोग फॉरेन गए पीएचडी के लिए, चार यूएसए, एक इंग्लैंड, दो लोग NIPER गए पीएचडी के लिए, तीन लोग एज ए फैकल्टी सेलेक्ट हुए सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, एक असिस्टेंट प्रोफेसर, एक एसोसिएट प्रोफेसर और एक प्रोफेसर। तो काफ़ी एजुकेटेड लोग हैं, काफ़ी इंटेलिजेंट लोग हैं जो ऑथर हैं और वो बुक लिखे हैं। अब आप बोलोगे सर आप तो प्रमोशन कर रहे हो अपने पब्लिकेशन का, मतलब भाई बुक, लेकिन जो ले रहा है, जो पढ़ रहा है, उसको पता है ना कि उसके अंदर में क्या है कंटेंट। अच्छा कंटेंट पढ़ोगे तो अच्छी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। उसके बाद फिर जब आप सेकंड ईयर में पहुंचते हो या फिर थर्ड ईयर में हो या फिर फोर्थ ईयर में हो, GPAT का प्रिपरेशन करना है तो आप खुद से प्रिपरेशन कर सकते हो तो कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन खुद से प्रिपरेशन करोगे तो जीपैट तो क्वालिफाई हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर बात आती है रैंक की। बहुत अच्छा हमें रैंक स्कोर करना है, अंडर हंड्रेड अंडर टू हंड्रेड लाना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक प्रॉपर गाइडेंस का जरूरत पड़ता है। ठीक है, आपको कोचिंग चाहिए, लाइव क्लासेस चाहिए, मॉक टेस्ट चाहिए, सारी चीज़ें चाहिए, ठीक है, नोट्स वगैरह चाहिए। तो उसके लिए अनअकैडमी में हमारा कोर्स चलता है। और वाकई में आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है तो हमारा सारा कोर्सेज जो है अनअकैडमी में, उसमें ट्वेंटी थर्ड तक आपको ट्वेंटी परसेंट का ऑफर मिल रहा है। You can use my coupon code doctor P K ten. तो जो आप, आपके पास GPAT 2025 के लिए बैच है ब्रह्मास्त्र फाइव ट्रिपल नाइन का है, उसमें मेरा कूपन कोड यूज करोगे तो वो फोर सेवन डबल नाइन में मिलेगा और उसमें आप जून 2025 तक पढ़ सकते हो। आपका जो जीपैट है वो पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा उसमें। उसका जो बैच स्टार्ट हो रहा है सेकेंड जनवरी से हो रहा है। जो हमारे पास GPAT 2026 का कोर्स है, जो अभी सेकंड ईयर के स्टूडेंट है, थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर वाले, उनके लिए उसका जो प्राइस है एट ट्रिपल नाइन है। उसमें आप मेरा कूपन कोड यूज करोगे डॉक्टर पी के टेन तो आपको seven one double nine rupees में वो मिल जाएगा। इतने अफोर्डेबल प्राइस में, इतने बेस्ट फैकल्टी के साथ और कहां पर मिलता है। और उसकी वैलिडिटी आपको मिलेगी 2026 जून तक। मतलब आप 2024 पढ़ोगे पूरा, 2 जनवरी से इसका भी बैच स्टार्ट हो रहा है, 2025 पढ़ोगे, 2026 में जून तक पढ़ोगे, आपका जीपैट NIPER सब वहां पर से क्लियर हो जाएगा, सारे क्लासेस डन हो जाएंगे। ठीक है, और आपको सेवन वन डबल नाइन रुपीज में, ठीक है, और कॉलेज का अपना फीस का कंपैरिजन करना और वहां की स्टडी यहाँ की स्टडी एक बार कंपेयर कर लेना। ठीक है, तो इससे अफोर्डेबल और पॉसिबल नहीं है। जब आप अपना टाइम को कैलकुलेट करोगे ना तो ये फ्री से भी सस्ता है। क्यों? यूट्यूब में जब आप सर्च करोगे ना चीजें और ढूंढोगे, वहां पर जो टाइम खराब करोगे, ये पढ़ूं वो पढ़ूं कौन सा पढ़ूं, उसमें ही आपका इतना समय चला जाएगा कि आपको पढ़ने के लिए टाइम नहीं बचेगा। तो एक जगह इकट्ठे आपको पूरा शेड्यूल सारी चीजें मिल जाएंगी, लाइव क्लासेस मिल जाएंगे, उसका रिकॉर्डिंग मिल जाएगा, उसमें नोट्स मिल जाएंगे आपको, उसके बाद फिर उसमें मॉक टेस्ट भी मिल जाएंगे, उसमें डाउट सेशन भी मिल जाएंगे, फैकल्टी से डायरेक्ट बात कर सकते हो, सब चीजें मिल जाएंगी। साथ ही साथ आपको जीपैट के लिए बुक चाहिए हुआ तो Unlock GPAT का बुक है, कॉम्प्रिहेंसिव बुक है। इसको पढ़ने के बाद कोई भी रेफरेंस बुक का जरूरत नहीं है, क्योंकि बच्चों को सबसे ज्यादा दिक्कत तो इसी में आता है ना कि मुझे केडीटी भी पढ़नी है, मुझे लैकमैन भी पढ़ना है, मुझे रेमिंगटन भी पढ़ना है, मुझे वोगल भी पढ़ना है, मुझे स्कूक भी पढ़ना है, तो इतना सारा मैं कैसे पढ़ूं, वो देख करके डर रहा है, मुझे मार्टिन भी पढ़ना है। तो Unlock GPAT बुक है, पांच वॉल्यूम में आता है, पांच बुक आता है इसका, ठीक है, जीपैट का। लोगों को लगता है कि यार इतना सारा पांच बुक है, उसके बाद फिर बोले कि इतना महंगा है, ठीक है, क्योंकि उसका एमआरपी जो है ट्वेंटी एट हंड्रेड का है, बड़ा बुक है ना, इतना एमआरपी और किसी भी बुक का नहीं है। वो इसलिए है क्योंकि उस बुक को लेने के बाद और किसी दूसरे बुक को फॉलो करने की जरूरत नहीं है। उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, टॉपिक वाइज एमसीक्यू है, उसमें थ्योरी है, थ्योरी लिखा हुआ है तो वहीं पर सामने में कौन कौन सी ईयर में आया हुआ है सब कुछ है, उसका कुछ भी जरूरत नहीं है। और उस बुक में भी मैं ऑफर प्राइस दे रहा हूँ, उसमें फ्लैट थर्टी परसेंट का डिस्काउंट लगा रहा हूँ। उस थर्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ आपको जो अट्ठाईस सौ का बुक है उन्नीस सौ साठ रुपये में मिलेगा और ये आपको घर तक पहुंचा करके दिया जाएगा। मतलब जो पोस्टमैन है, बाय इंडियन पोस्ट हम भेजेंगे तो आपके घर तक पहुंचेगा book, all five books at once. जब आप ऑर्डर करोगे तो विद इन ट्वेंटी फोर आवर आपका जो बुक है डिस्पैच हो जाएगा, विद इन ट्वेंटी फोर वर्किंग आवर्स। इतना सुविधा हम आपके लिए कर सकते हैं। साथ ही साथ जो सेमेस्टर में पढ़ रहे हो तो फर्स्ट से लेकर के एट सेमेस्टर का हमारा बुक अवेलेबल है Dr. PK Education का, ठीक है। सबका लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर doctor PK education application download करोगे तो वहां पर स्टोर टैब में जाओगे तो सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। सब में हम लोग ऑफर प्राइस अभी लगा रहे हैं, काफी अच्छा उसमें डिस्काउंट होगा, आपके लिए अफोर्डेबल होगा। वो पूरा जो जितने भी बुक्स है हमारे, उसका जो ऑफर होगा ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर तक रहेगा, क्रिसमस तक का। ये मान लो क्रिसमस ऑफर है, ठीक है। तो सारी सुविधा आपके लिए कर दी गई है। रेस्ट इज योर डिसीजन. आपको अच्छा करना है लाइफ में, प्रॉपरली विथ फुल नॉलेज आगे जाना है तो आप ज्वाइन करो, अदरवाइज एक ना एक दिन तो आपको ज्वाइन करना ही है। यदि आपको अच्छा करियर बनाना है तो आप अभी ज्वाइन कर लो या फिर बाद में ज्वाइन कर लो। देखो जो टाइम है, जो मैं देख पा रहा हूँ कि उसमें जो हार्डवर्क करेगा वही आगे बढ़ेगा। तो आपको सक्सेसफुल होना है तो एक ना एक दिन तो हार्डवर्क करना ही पड़ेगा। तो वो बेहतर यह है कि जल्दी हार्डवर्क कर लोगे तो चांसेस ज़्यादा रहते हैं सक्सेसफुल होने के। सो, इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.